नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। छत्तीसगढ़ vyapam द्वारा जेस्ट संपरीक्षक एवं सहायक संपरीक्षक के पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है। तो इन पदों के लिए कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, शैक्षणिक योग्यता क्या होना चाहिए, आप लोग कब से कब तक आवेदन कर सकते हो, चयन प्रक्रिया क्या होगा, आयु क्या मांगा गया है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, विज्ञापन जारी किया गया है संचालनालय क्षेत्रीय राज्य संपरीक्षक रायपुर द्वारा 26 अक्टूबर 2021 को, जिसके अंतर्गत जेस्ट संपरीक्षक एवं सहायक संपरीक्षक के विभिन्न पदों पर भर्ती किया जाना है। दोस्तों, आप लोग यहाँ पर स्थान देख सकते हो, रायपुर, बिलासपुर, राजनांदगांव, जगदलपुर, रायगढ़, अंबिकापुर एवं अन्य कार्यालय में जेस्ट संपरीक्षक एवं सहायक संपरीक्षक के विभिन्न पदों पर भर्ती किया जाना है। इच्छुक आवेदक अगर आवेदन करना चाहते हैं तो ऑनलाइन आवेदन पत्र दिनांक 5 नवंबर 2021 से छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल रायपुर के website vyapam dot C G state dot G O V dot in पर आमंत्रित किए जाते हैं। दोस्तों, आप लोगों को ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन करना होगा। यहाँ पर आप लोग वेबसाइट का लिंक देख सकते हो। जेस्ट संपरीक्षक एवं सहायक संपरीक्षक भर्ती परीक्षा 2021 ऑनलाइन आवेदन करने की जो प्रारंभिक तिथि है 5 नवंबर 2021 शुक्रवार से शुरू हो जाएगा और अंतिम तिथि 22 नवंबर 2021 सोमवार रात्रि ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक आप लोग आवेदन कर सकते हो। त्रुटि सुधार कर सकते हो 23 से लेके 25 नवंबर 2021 तक और आप लोगों का vyapam द्वारा प्रवेश पत्र जारी कर दिया जाएगा 2 दिसंबर 2021 गुरुवार को। परीक्षा की संभावित तिथि है 12 दिसंबर 2021 रविवार को लिया जाएगा। परीक्षा का समय 10 बजे से लेके एक बज के पैंतालीस मिनट तक आप लोगों से परीक्षा लिया जाएगा। परीक्षा केंद्र प्रदेश के 5 संभागीय मुख्यालयों में बनाया गया है। सीधी भर्ती के रिक्त पदों की संख्या एवं वेतनमान का विवरण निम्न अनुसार है। पद का नाम आप लोग यहाँ देख सकते हो, जेस्ट संपरीक्षक को वेतन दिया जाएगा। वेतन मैट्रिक्स लेवल आठ, पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये। कुल 11 पदों पर भर्ती किया जा रहा है। अनुसूचित जाति के 2 पद, अनुसूचित जनजाति के 3 पद और पिछड़ा वर्ग के 1 पद पर भर्ती किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए कला, विज्ञान या वाणिज्य में द्वितीय श्रेणी में स्नातक ग्रेजुएट होना चाहिए या उपरोक्त विषय में द्वितीय श्रेणी में अधीनस्थ स्नातक या विधि स्नातक होना चाहिए।
सहायक संपरीक्षक को मासिक वेतन दिया जाएगा। वेतन मैट्रिक्स लेवल सिक्स पच्चीस हज़ार तीन सौ रुपये। टोटल चौवन पदों पर भर्ती किया जाना है। आरक्षित के तेईस पद पर भर्ती किया जाएगा। अनुसूचित जाति के छः पद, अनुसूचित जनजाति के सत्रह पद और पिछड़ा वर्ग के आठ पदों पर भर्ती किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए कला, विज्ञान या वाणिज्य में द्वितीय श्रेणी में स्नातक ग्रेजुएट की उपाधि होना चाहिए। जेस्ट संपरीक्षक के टोटल ग्यारह पदों पर भर्ती किया जाएगा और सहायक संपरीक्षक के कुल चौवन पदों पर भर्ती किया जाना है। दोस्तों, आप लोग यहाँ नियम एवं शर्तें देख सकते हो। दिनांक एक एक दो हज़ार इक्कीस की स्थिति में आवेदित पद के लिए निर्धारित न्यूनतम आयु सीमा जेस्ट संपरीक्षक के लिए 21 वर्ष से कम एवं 25 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए और सहायक संपरीक्षक के लिए 18 वर्ष से कम एवं 30 वर्ष से अधिक आयु नहीं होना चाहिए। और आप लोगों को छत्तीसगढ़ शासन के नियम अनुसार आयु सीमा में पाँच वर्ष की छूट दिया जाएगा। आप लोग यहाँ पर डिटेल से पढ़ सकते हो। पॉइंट नंबर दो, आवेदक को छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना चाहिए। दोस्तों, अगर आप लोग इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हो तो आप लोगों को छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना चाहिए, तभी आप लोग इन पदों के लिए आवेदन करें। दोस्तों, आप लोग यहाँ परीक्षा पाठ्यक्रम देख सकते हो। जेस्ट संपरीक्षक एवं सहायक संपरीक्षक भर्ती हेतु पाठ्यक्रम, जेस्ट संपरीक्षक एवं सहायक संपरीक्षक हेतु सामान्य ज्ञान, बुद्धि क्षमता, विश्लेषण क्षमता, अंक गणित एवं हिंदी विषय के प्रश्न पूछे जाएंगे। चयन प्रक्रिया क्या होगा, आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो। जेस्ट संपरीक्षक एवं सहायक संपरीक्षक पदों पर चयन हेतु एक लिखित परीक्षा छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल रायपुर द्वारा आयोजित की जाएगी। परीक्षा उपरांत प्राप्त अंकों के आधार पर मेरिट सूची जारी कर दी जाएगी। पॉइंट नंबर फाइव, लिखित परीक्षा में 200 प्रश्नों का एक प्रश्न पत्र होगा जिसमें 200 अंक होंगे। विवरण निम्न अनुसार है। सामान्य अध्ययन एवं गणित के 100 अंक, हिंदी के 100 अंक। परीक्षा अवधि तीन घंटे की होगी। इसमें सामान्य ज्ञान, बुद्धि क्षमता, विश्लेषण क्षमता, अंक गणित एवं हिंदी विषय के प्रश्न पूछे जाएंगे जो वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे और सभी प्रश्नों के अंक समान होंगे। प्रत्येक प्रश्न के सही उत्तर पर एक अंक दिए जाएंगे। गलत उत्तर के लिए एक बट्टा चार अंक काटे जाएंगे। और दोस्तों, अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो आप लोग vyapam dot C G state dot G O dot in पर जाकर इसके बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हो, या तो मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन का लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाके डाउनलोड करके देख सकते हो। और दोस्तों, इस विज्ञापन से संबंधित अगर आप लोगों का कोई भी सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।